नमस्कार। आज हम पढ़ते हैं Amiri Baraka की poem Wise I. Amiri Baraka एक एफ्रो अमेरिकन राइटर हैं और आपको मालूम है कि एक संघर्ष चला आ रहा है गोरे और काले लोगों के बीच, गरीब और अमीर के बीच, गुलाम और आज़ाद लोगों के बीच, और वो संघर्ष लिटरेचर में दिखता है। कहीं आपको स्टोरीज़ में दिखेगा, नॉवेल्स में दिखेगा, पोइम्स में दिखेगा। तो ये पोइम भी एक ऐसी ही पोइम है जो हमको दिखाती है कि जो व्यक्ति पावरफुल है, जो रूलर है, वो कोशिश करेगा अपनी कल्चर को आपके ऊपर थोपने की, लेकिन आपको संघर्ष करके, प्रयास करके, फाइट करके अपनी संस्कृति को बचाना है, अपनी कल्चर को बचाना है। आपको मालूम है कि कॉलोनियल पीरियड में कितने देशों की संस्कृतियाँ, खासकर जो पूरब के देश हैं, ईस्टर्न कंट्रीज़ की कल्चर बर्बाद की गई और उन पर वेस्टर्न कल्चर को थोपा गया। हमारे देखिए संस्कृत भाषा बिल्कुल ख़त्म हो गई। हमारे यहाँ और जो भाषाएं थीं, अरबी, फारसी, उर्दू, इनमें काम हुआ करता था, वो भाषाएं ख़त्म हो गईं। सिर्फ एक भाषा इंग्लिश पूरी दुनिया में छा गई, क्योंकि जो रूलर थे, अंग्रेज़ थे, उन्होंने इस तरीके का एनवायरनमेंट तैयार किया कि मजबूर होकर लोगों को इंग्लिश ही पढ़नी पड़े और आज इंग्लिश पूरी दुनिया में छाई हुई है। किस कदर उन्होंने हमारी सभ्यता संस्कृति को बर्बाद किया कि आज हम अपनी सभ्यता पर शर्मिंदा होते हैं, हम अपनी संस्कृति पर शर्मिंदा होते हैं, उनकी संस्कृति को हम ऊंचा मानते हैं, उनकी सम्मान से देखते हैं उनकी संस्कृति को, और अपनी संस्कृति को हम वो सम्मान नहीं देते हैं जो हमको देना चाहिए। तो इस पोइम में आप देखेंगे कि Amiri Baraka हमको वार्निंग दे रहा है, हमको चेतावनी दे रहा है कि अगर हमें एग्जिस्ट करना है, हमें जिंदा रहना है, तो हमें अपनी संस्कृति को जिंदा रखना होगा। चलिए देखते हैं पोइम को। Wise nobody knows the trouble I seen traditional. देखिए, ये पूरी पोइम ही आप कह सकते हैं कि एक सेंटेंस है, एक बार में बोला गया एक स्टेटमेंट है, तो इसको टुकड़ों में तोड़ लिया गया है। हालांकि कहीं भी देखिए आपको फुल स्टॉप नहीं मिलेगा। ये जो nobody knows the trouble I seen, ये ब्रैकेट में है। Wise ट्रेडिशनल, तो ये ट्रेडिशनल क्यों है, यानी कि ये एक रिवाज जैसा क्यों है, ये क्यों मान लिया गया है। Why is traditional means why it has been taken for granted, ऐसा क्यों मान लिया गया है, ऐसा रिवाज क्यों है। और फिर देखिए ब्रैकेट में जो दिया है उसको देखते हैं। नोबडी नोज, कोई भी नहीं जानता, the trouble, उस परेशानी को, आई सीन, जो मैंने देखी है।
If you ever find, यदि तुम कभी पाओ your self अपने आप को, समवेयर किसी ऐसी जगह, लॉस्ट खोया हुआ, एंड सराउंडेड और घिरा हुआ, बाय एनिमीज शत्रुओं के द्वारा, दुश्मनों के द्वारा, हु जो कि वोंट let you नहीं तुमको देंगे, करने देंगे क्या, स्पीक बोलना, यानी तुमको नहीं बोलने देंगे, इन योर ओन लैंग्वेज तुम्हारी खुद की भाषा में। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि कॉलोनियल पीरियड में सारे काम इंग्लिश में होते थे, तो जो हमारी भाषाएँ थीं वो सब सेकेंडरी हो गई, प्राइमरी हो गई इंग्लिश। तो हमारे जो स्कूल हुआ करते थे, जो मदरसे हुआ करते थे, जो गुरुकुल हुआ करते थे, वो समाप्त कर दिए गए और इंग्लिश स्कूल्स एस्टेब्लिश किए गए और बच्चों को इंग्लिश पढ़ाई गई, इंग्लिश उनके ऊपर थोपी गई। तो यही बात कह रहा है ब-, Amiri Baraka कि who won't let you speak in your own language, जो तुम्हें तुम्हारी भाषा में नहीं बोलने देंगे। Who destroy, जो नष्ट कर देंगे, your statues, तुम्हारी मूर्तियों को, मीन्स तुम्हारी रिलीजियस बिलीफ्स को। जो मूर्तियाँ हैं, जो स्टैच्यूज हैं, they are the symbols of our religious beliefs, our faiths. तो वो हमारे, वो तुम्हारे स्टैच्यूज को नष्ट कर देंगे, मीन्स वो तुम्हारे रिलीजन को नष्ट कर देंगे। एंड इंस्ट्रूमेंट, और इंस्ट्रूमेंट औजार, हथियार, अस्त्र, जो भी तुम्हारे यंत्र हैं उन सबको नष्ट कर देंगे। जैसे कि, अ, अ, जो कॉलोनियल पीरियड में हमारे हथकरघा उद्योग थे, कुटीर उद-, उद्योग थे, वो सब नष्ट कर दिए गए और, अ, इंडस्ट्रियलाइजेशन किया गया, फैक्ट्रियाँ लगाई गई और जो ज़्यादातर सामान आता था विदेशों से आता था। जैसे कपड़ा हमारा, अ, इंडिया में जो बनता था उसको ख़त्म कर दिया गया। कॉटन इंडिया से इंग्लैंड जाएगा, इंग्लैंड से कपड़ा बनकर आएगा, वो यहाँ पर बेचा जाएगा। तो इस तरीके से जो हमारा उद्योग था, जो हमारे इंस्ट्रूमेंट्स थे, जो हमारे हथकरघा थे, वो सब नष्ट कर दिए। Who destroy your statues and instruments, जो नष्ट कर देंगे your statues, आपकी मूर्तियों को, आपके धर्म को, एंड इंस्ट्रूमेंट्स, और आपके यंत्रों को। Who ban, ban means रोक लगा देना, प्रतिबंध लगा देना, तो जो कि प्रतिबंध लगा देंगे योर ओम बूम बा बूम। ये जो ओम बूम बा बूम, ये सिंबॉलिक है आपकी अपनी संस्कृति का। तो हर संस्कृति में कुछ बातें बोली जाती हैं, कुछ मंत्र होते हैं उनके, तो वो बैन लगा देंगे। Who ban जो प्रतिबंध लगा देंगे your own your own balm boom baboom यानी तुम्हारी लोकल जो लैंग्वेज है, तुम्हारी अपनी जो संस्कृति है उस पर। Then you are in trouble then तब you are तुम हो इन ट्रबल परेशानी में। मतलब तुम संभल जाओ अगर ऐसा हो रहा है, तुम्हारी संस्कृति पर अगर रोक लगाई जा रही है, तुमको तुम्हारी भाषा बोलने से रोका जा रहा है तो तुम संभल जाओ क्योंकि then you are in trouble तब तुम परेशानी में हो डीप ट्रबल गहरी परेशानी में हो। दे बैन वो प्रतिबंध लगा देते हैं your own boom बा बूम तुम्हारे खुद के बूम बा बूम तुम्हारी अपनी संस्कृति पर, तुम्हारी अपनी चीज़ों पर, तुम्हारी अपनी लैंग्वेज पर, तुम्हारे अपने एक्सप्रेशंस पर, तुम्हारी अपनी भाषा पर, संस्कृति पर वो रोक लगा देते हैं। You in deep deep trouble तो तुम बहुत गहरे गहरे कष्ट में हो। हम तो ये एक एक्सप्रेशन है, हम हम बोलते ना, हम्म। प्रोबेबली संभवतः टेक you तुमको लगेंगे सेवरल हंड्रेड ईयर्स सेवरल कई सौ साल टू गेट आउट बाहर निकलने में। यानी कि अगर आपके साथ ये हो रहा है तो आप एक ऐसे कष्ट में जा रहे हैं जिससे निकलने में आपको कई सौ साल लगेंगे। और आप ये खुद देख सकते हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट जो था हमारा, यानी भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश, ये सब कुछ मिलाकर एक इंडियन सब कॉन्टिनेंट की एक अलग कल्चर थी। हमारी अपनी भाषाएँ थीं, अपनी संस्कृति थी, अपने तौर तरीके थे जीने के, अपने हमारे उद्योग धंधे थे। लेकिन पिछले 200-300 साल में क्या से क्या हो गया, सब कुछ बदल गया। हालाँकि आप कहेंगे कि परिवर्तन तो प्रकृति का नियम है, चेंज तो होना ही चाहिए, लेकिन ऐसा चेंज कि पूरी संस्कृति को बर्बाद करके रख दिया, पूरी संस्कृति को नष्ट करके रख दिया। हमारी भाषाएँ देखिए, संस्कृत भाषा और इधर पूरब की भाषाएँ अरबी, फारसी, उर्दू, इनमें कितना समृद्ध साहित्य लिखा हुआ है, लेकिन ये भाषाएँ समाप्त होती जा रही हैं, विलुप्त होती जा रही हैं और केवल एक भाषा सारी दुनिया पर राज कर रही है, वो है इंग्लिश।
और ऐसा केवल इंडिया में हुआ हो यह नहीं है, क्योंकि Amiri Baraka जो बात कर रहा है वो अफ्रीका की बात कर रहा है तो जहाँ जहाँ रूल किया गया, वहाँ न केवल इकोनॉमिकली लूटा गया, बल्कि कल्चरली लूटा गया, इंटेलेक्चुअली लूटा गया। और हमारा माइंडसेट ऐसा कर दिया गया कि हमें शर्म आए खुद की संस्कृति पर। आज हमको देखेंगे आपके अच्छे अच्छे पढ़े लिखे लोगों को शर्म आती है अपने पारंपरिक तौर तरीकों को अपनाने में, अपने पारंपरिक रहन सहन को अपनाने में, अपने धार्मिक रीति रिवाजों को अपनाने में। इसीलिए देखिए बरा, Amiri Baraka की बात कितनी सच साबित हो रही है जब वो कहता है probably take you several hundred years to get out. हमें इससे बाहर निकलने में सेवरल हंड्रेड नहीं सेवरल थाउजेंड ईयर्स लग जाएंगे, और ये भी संभव है कि हम कभी बाहर निकल ही ना पाए इससे। तो प्यारे बच्चों, आप तो किसी भी देश के हों बच्चे, वो भविष्य हैं उस देश का। कम से कम ये पोइम पढ़ने के बाद आप इस पर अमल ज़रूर कीजिएगा। और भले ही आप कितनी भी इंग्लिश पढ़िए, कितने भी आगे बढ़िए, लेकिन अपनी संस्कृति को मत भूलिए। गर्व कीजिए अपनी मातृभाषा पर, गर्व कीजिए अपनी सभ्यता पर, गर्व कीजिए अपनी संस्कृति पर और गर्व कीजिए अपने देश पर। सारी दुनिया को जानिए, सारी दुनिया के बारे में पढ़िए, ज्ञान हासिल कीजिए, लेकिन अपनी सभ्यता संस्कृति को मत भुलाइए। तो ये कविता तो छोटी सी थी, लेकिन बेहद मीनिंगफुल थी। अगर लिटरेरी डिवाइसेस की बात करें तो ये पोइम तो फ्री वर्स में लिखी गई है, कोई राइम स्कीम नहीं है और पूरी पोइम ही एक सेंटेंस मात्र है। देखिए, जैसे कोई आया हमारे करीब और चुपके से हमारे कानों में कुछ कह गया। और देखिए कि लैंग्वेज भी कॉलोकियल लैंग्वेज है, एक भी आपको डिफ़िकल्ट वर्ड भी नहीं मिला होगा इसमें, कोई वर्ड ऐसा नहीं है जो डिफ़िकल्ट हो। और ये जैसे हम्फ और ये यहाँ पर एक्सक्लेमेशन है, तो थोड़ा सा ड्रामेटिक एलिमेंट भी आपको दिख रहा है। और ये ओम बूम बा बूम, यहाँ एलिट्रेशन है। आप इसमें ओनोमेटोपी भी कह सकते हैं क्योंकि ये साउंड है ओम बूम बा बूम, तो यहाँ ओनोमेटोपी और एलिट्रेशन दोनों ही फिगर्स ऑफ स्पीच हैं। ये पोएम अपने आप में एक एडवाइस है, अपने आप में एक वार्निंग है हमारे लिए, एक चेतावनी है, एक सलाह है। और मुझे उम्मीद है कि आप इस सलाह को मानेंगे और अपनी संस्कृति पर हमेशा गर्व करेंगे। इसके साथ ही ये वीडियो हम यहाँ समाप्त करते हैं। धन्यवाद।